नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन महाराश स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, उसमें प्रैक्टिस एट 4 तक कोशन हो चुके हैं, अभी प्रैक्टिस एट 5 के लिए हम आगे, नेक्स्ट पॉइंट लेंगे, तो यह पॉइंट शुरू करने से पहले आप से भी कौन रद है कि चैनल को सबस्क्राइब करें, शेर करें अपने दोस्तों में, और बिल आइकॉन प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियों के नोटिफिकेशन मिल जाएं, तो उसे हम कहते हैं, रेटेंगल ट्रेंगल, तो रेटेंगल ट्रेंगल मतलब एक एंगल यहां पर दिया गया है, and the given the hypotenuse and one side एक hypotenuse और एक side अगर हमें दी गई हो कुछ से भी side यहाँ पर एक side है यहाँ पर एक side है और right angle तो right angle हमें पहले form करना है यह या फिर यह side है hypotenuse है तो हम जो है ओट रेंगल डॉ कर सकते हैं अब जो भी side दी गई है वो हमें base में लेना है suppose A B side दी गई है 5 cm है suppose एक example हम यहाँ पर ले रहे हैं और B A जो hypotenuse है suppose B C suppose यह है 10 cm अब इतना ही दिया गया है तो हमें construction करना है तो कैसे करना है देखेंगे पहले A B डॉ कर यह 5 cm यहाँ पर 90 degree का angle लेजिए 90 degree का angle लेने के बाद अब B point से C point तक 10 cm का distance है तो B point से हमें एक compose से आर्क लेनी है यहाँ पर 10 cm लेकर और यहाँ पर आर्क देनी है तो यहाँ पर जहाँ पर point of intersection मिला ओ point यहाँ इसको join करो B point को A 90 degree तो यह angle बन जाएगा अब यह हम practice set की question लेंगे तो आपको समझ में आजाएगा practice set 5 question number 1 अभी construct triangles of the measures given below इन triangle M A N measure up angle M A N is equal to 90 degree length of A N 8 cm M N 10 cm तो सबसे पहले हमें जो 90 degree का angle है वह हमें यहाँ पर लिखना है अब देखिए angle M A N जो middle vertex होता है A वो right angle जो angle दिया गया है उस A point पर होता है तो यहाँ पर A यहाँ पर 90 degree का angle अब तो angle का नाम M A N है तो एक जो side दी गई है A से A N तो A N A N लो यहाँ पर 8 cm जो side एक मतलब base में लेना है वो side हमें मालूम हनी चाहिए ऐसी base में side यहाँ पर लेनी है अब जो point रहेगा M A N A N यहाँ पर है तो vertex रहेगा M length up M N M N के length है 10 cm तो M N low 10 cm A N है 8 cm अब हमें जो construction है वो करना है तो पहले A N 8 cm द्रॉक करना है 8 cm के line segment पहले हम द्रॉक करेंगे 8 cm यहाँ है यहाँ 0 से मतलब यह जो first line होगी वो 0 की होगी 0, 1, 2, 8 तक यहाँ 8 है अब A point को हमें 90 degree का angle द्रॉक करना है यहाँ पर A vertex यहाँ पर Yen यह point को 90 degree का angle हमें ड्रॉक करना है तो इस point को A से मिलाओ फिर 0 line है उस नीचे के line से इसको मिलाओ फिर 90 degree का angle जो है A point के right hand side में नीचे की side है तो नीचे का 0 यहाँ पर है 0 से 0, 10, 20, 30, 90 तो यहाँ हमें 90 जो angle है वो यहाँ पर point लेना है देखें 90 फिर उसके बाद फिरस्ट जो line होते हो 91, 92 से हमें count करना है तो 90 degree के लिए हमने point जो है वो ले लिया है अब इन दोनों point को हमें join करना है तो यहाँ पर join करिए फिर उसके बाद यह point से देखें यह point से यह point से यह point से यहम तक 10 cm का distance है तो यहाँ पर n point है n से 10 cm का distance हमें scale में लेना है 0 से लेकर 10 तक हमें major compose में लेना है और इसके बाद जो point यह point है यहाँ पर sorry n point है n point से हमें arc draw करनी है जो इस line को intersect करें तो जिस point पर intersect हो गई है line यह e-m point यहाँ पर होगा तो यहाँ पर लिखना e-m point और यह और इस e-n point को हमें दोनों point को join करना e-m और e-n को तो e-m और e-n यहाँ पर हम join करेंगा भी तो यह hypotenuse हमें मिलने वाली है तो यह triangle हो गया e-n तो जो भी e-n side है उसे हमें 8 cm लिखना है यहाँ पर 90 degree लिखना है और e-n e-n जो hypotenuse है 10 cm तो ऐसे जो triangle है वो हमें मिल जाएगा question number 2 देखे in the right angle triangle stu I put in a scu is equal to 5 cm length of st 4 cm यहाँ पर 90 degree का angle कहीं पर भी नहीं दिया गया है तो हमें पहले right angle right angle triangle है तो यहाँ पर right angle triangle की rough diagram ग्रो करनी है अब rough diagram में हमें alignment और इनके नाम लिखने है vertex के तो यहाँ पर दिया गया hypotenuse तो hypotenuse क्या होती है yes you जो 90 degree का angle है उसकी opposite side जो होती है वो होती है hypotenuse अब इस hypotenuse की length है hypotenuse yes you 5 cm अब yes हम यहाँ पर भी ले सकते हैं यहाँ पर भी ले सकते हैं yes t या yes t तो कैसे लेना देखिए yes t यहाँ पर दिया गया yes t 4 cm तो 4 cm यह एक side अगर हम लें तो यहाँ पर yes और t इन दोनों में yes point जो है वो common है तो यहाँ पर yes low yes you yes you length 5 cm लो और yes t yes t length 4 cm लो तो यहाँ पर yes t u yes t u yes t u ट्रेंगल ऐसे रहेगा अब यह side 4 cm हो जाएगा अब यह 4 cm एंगल 90 दिर का और यह hypotenस 5 cm जैसे हमने पहले example में solve किया है same as a solve करना है पहले ts 4 cm ड्रॉक करिए फिर 90 दिर का एंगल लेजिए 5 cm composite distance लेकर एक आर्क ड्रॉक करिए और इन दनों के match करिए ट्रेंगल बन जाएगा तो यह कुशन आपको ही solve करना है practice करना एगर में कुशन नमबर 3 देखिए इन ट्रेंगल ABC length of AC 7.5 cm measure of angle ABC 90 degree तो B जो point है उस point पहमें जो 90 degree का angle है यहाँ पर दिया गया है यह point B होगा अब B point से देखिए A यहाँ लेना है या A C लेना है यहाँ पर B point से कुशन से side दी गए है B point से BC दिया गया है BC 5.5 BC हमें यहाँ पर लेना है 5.5 और जो ABC A point रहे गया है तो यहाँ पर A लिखना है ABC triangle होगया अब length of AC 7.5 है length of AC 7.5 यहाँ पर लिखना है 7.5 cm अब जो पहले आमने construction डॉप किया है वैसे ही डॉप करना है BC 5 cm यहाँ पर लोग 5.5 scale से लेना है 5.5 5.5 देखिए कैसे लेना है 5 क्या आगे 5th line देखिए मैं यहाँ पर एक general 0 से लेकर 5.5 तो यहाँ है ऐसे लेना है तो यह point हो गया B यहाँ पर point हो गया C यहाँ पर 90 degree का angle लो अब जब 90 degree का angle आजा है तो यहाँ C point से हमें 7.5 लेकर ऐसे एक आर्क यहाँ पर डॉप करना है और जो point intersection मिलेगा point of intersection उसको हमें join करना है तो right angle triangle मिलेगा यहाँ पर है question number 4 देखे in triangle PQR length of PQ 4.5 length of PR 11.7 cm and measurement of angle PQR is equal to 90 degree PQ Q point पर 90 degree का angle है तो यहाँ पर हमें Q point लेना है Q point से लेकर PQ यहाँ पर दी गई है तो PQ 4.5 cm अब यहाँ पर 90 degree का angle और जो hypotenuse दी गई है PR 11.7 cm P यहाँ पर होगा R point 11.7 cm अब रफ डाइग्राम हो गई आप इजीले डॉड़ कर सकते है QP डॉड़ करिए फिर 90 degree का angle फिर P से 11.7 cm डिस्टंस लेकर यहाँ पर एकार डॉड़ करनी है फिर इन दनों को जोईन करना है तो first जो example है तो आप थोड़ा और मतलब एक दो बार देखें धान से तो आपको समझ में आ जाएगा कि यह भी construction कैसे करना आएगे तो प्रैक्टिस इट 5 में इतनी कोशन से फिफ्थ कोशन दिया गया है तो आप एक दो चार एक्जाम्पल जो है वो खुद से एक्जाम्पल लेके आप सौल्व कर सकते है तो ठीक है दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद तो